श्री राम सेवा संघ हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी पूर्णिया सिटी के सौरा नदी तट पर भव्य देव दीपावली महोत्सव का आयोजन कर रहा है, जिसकी तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है। इस बार 11 चौकी के बजाय 21 चौकी से भव्य आरती होगी। साथ ही इस बार इक्कीस हजार दीपों से सौरा नदी का तट जगमगाएगा। बता दें कि पूर्णिया का श्री राम सेवा संघ विगत आठ वर्षों से देव दीपावली का आयोजन करता आ रहा है। बनारस के तर्ज पर होने वाली इस आरती को देखने के लिए हजारों की संख्या में श्रद्धालु जुटते हैं। सिटी हलचल के लिए पूर्णिया से सरोज कुमार की रिपोर्ट।
आप जैसा कि बैनर में देख रहे हैं, भव्य देव दीपावली महोत्सव। जब भी कोई कार्यक्रम की भव्यता होती है तो इसी तरह की उसकी तैयारी होती है और आठ साल से श्री राम सत्संग परिवार करते आ रहा है। मैं पूर्णिया शहर को बोल रहा हूँ कि अगर उसको पानी की कलकल रात्रि बेला में सुननी है तो आप आ जाएँ यहाँ पर। अगर अपने घर की माँ पिताश्री को आप बनारस की आरती को दिखाना चाहते हैं तो आप आ जाएँ इस घाट पर। आपको पूर्णिया के धर्म प्रेमियों की भीड़ देखनी है तब आ जाएँ, क्योंकि ये 45 मिनट की आरती को देखने के लिए भीड़ आता है। ये सच्चा भीड़ है, बिल्कुल। ये सिर्फ उस आरती को देखने के लिए आता है। तो सोचिए जितने भी हमारे धर्म प्रेमी हैं उनकी उपस्थिति होती है तो एक अलग ही खूबसूरती देखने को मिलती है। जब ये लाइटें सजती है, जब पानी में प्रतिबिंब बनता है, जब हमारा वो झाल आरती हम लोग जो बोलते हैं, जो बड़ी सी आरती उसको झाल आरती बोला जाता है, जब उसकी आरती होती है तो एक अलग ही दृश्य बनता है। और सबसे बड़ी बात कि एक आयोजन जब भी होता है तो सोचिए उस आयोजनों के माध्यम से किस तरह से एक टेंट व्यवसायी, लाइट व्यवसायी, सबों की एक व्यवस्था चलती है। तो ये है हमारा खूबसूरत समाज। तो जब भी जिनको भी मौका मिले अच्छा अच्छा आयोजन समाज में जरूर करें। बिल्कुल मैं आपके चैनल के माध्यम से आमंत्रित करना चाहूंगा, सात नवंबर दिन सोमवार पाँच बजे संध्या लोग आए, मिलकर आए। अब दीप जल धार्मिक कार्यक्रम में आमंत्रित नहीं किया जाता है, धार्मिक कार्यक्रम में लोग सौता आते हैं। यहाँ पे बहुत सारी दीपें रखी रहेगी, आप आए, दीप से स्वास्तिक बनाए, दीप से ओम बनाए, दीप को सजाएं, घर से माताओं बहनों को लेकर आए, आप दीप प्रज्वलित करें, व्यवस्था को देखें, साथ मिलकर कार्यक्रम करें। सभी पूर्णिया को हम बोलेंगे। पार्किंग की व्यवस्था कर दी गई है, हमारे एक हजार से ज्यादा क्रू मेंबर होंगे आपकी सुरक्षा के लिए, और हम सभी अनुभवी हैं, आठ साल से करते आ रहे हैं, तो एक अद्भुत संध्या देने जा रहे हैं हम लोग आप लोगों को। बिल्कुल इक्कीस हजार दीप हम कर रहे हैं। और सबसे बिल्कुल आपका सही सवाल है, ग्यारह चौकी जगह इक्कीस चौकी रखी गई है, जहां पहले लोगों ने ग्यारह चौकी की महाआरती देखा गया, और इस बार इक्कीस चौकी की महाआरती। यही नहीं, पूरे बिहार से भी अलग अलग लोग आ रहे हैं। आपको जो अभी कैडबरी चॉकलेट में जिन्होंने अमिताभ बच्चन के साथ एड किया है, अमिया कश्यप जी, उनकी उपस्थिति हो रही है। फिटनेस एक्सपर्ट के नाम से पूरे बिहार में मशहूर है, एटीएस को ट्रेनिंग दे चुके हैं विकास जी यहाँ पर उपस्थित हो रहे हैं। आपकी पूर्णिया की बेटी तीर्षा जो कि अपने बाल कलाकार अपने योग्यता के बल पे पूरे बिहार में राज करी है, उसकी उपस्थिति हो रही है। और प्रमंडलीय आयुक्त महोदय की भी उपस्थिति हो रही है, उनकी भी स्वीकृति आ गई है। तो इस तरह से बहुत सारे लोग होंगे।
बिल्कुल अदिति बहन भी आ रही है निश्चित। और सबसे बढ़िया देखिए, हम लोग कितना लोग चाहते हैं, वो बहन को राजरप्पा जाना था, पच्चीस हजार का अपना तेल व्यय करके वो आ रही है। यही होता है संबंध। श्री राम सेवा संघ परिवार के एक एक सदस्यों के प्रति जो संबंध है वो दिखता है संबंध। उसको राजप्पा जाना था, स्पेशली वो अपनी उपस्थिति दर्ज कर रही है हमारे बीच। राणा प्रताप सिंह, श्री राम सेवा संघ संस्थापक।
पूर्णिया पूजा शॉपिंग मतलब the big shop ladies wear gents wear kids wear के मिलेंगे बेहतरीन और न्यू कलेक्शन सभी टॉप ब्रांड्स के साथ sari, salwar suit shirt T shirt jeans kurta एकदम आपके बजट में। आपके फैशन से मेले की रौनक और बढ़ेगी। तो सोचना क्या, आज ही चले आइए, शॉपिंग कीजिए हमारे साथ। The big shop Kalibari road Bhatta Bazar Purnia.